जीवन में समृद्ध होना, सफल होना मात्र सपना नहीं है, यह उपहार है आपके मेहनत का, संघर्ष का। लेकिन कभी-कभी यह ख्याल आना भी स्वाभाविक है कि मुझे वो सब नहीं मिला जिसका मैं हकदार हूँ। पेट तो आपका बचपन में भी भरता था जब आप कुछ काम नहीं करते थे। जीवन में अचानक आई रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां हमारे संतुलन को बिगाड़ देती हैं। जीवन नीरस, अभावग्रस्त, दीन लगने लगता है। निर्णय शक्ति क्षीण लगने लगती है। जब सभी कहते हैं कि हम भी परमात्मा के अंश हैं, ईश्वर की संतान हैं, तो ये अभाव क्यों? यदि आप भी ईश्वर के संतान हैं तो याचना नहीं, अधिकार है आपका समृद्धिशाली होना। हमारे शास्त्र वेद पुराण भरे पड़े हैं इस खजाने तक आपको पहुंचाने के लिए। कहा जाता है दीपावली पर्व चातुर्मास में आने वाला पर्व है और भगवान विष्णु जो लक्ष्मी को नियंत्रित करते हैं वे निंद्रा में रहते हैं। इसलिए चतुरा लक्ष्मी को बुद्धि विवेक से कोई वश में कर सकता है तो वे हैं प्रथम पूजन विनायक। इसीलिए दीपावली पर लक्ष्मी विनायक की पूजा करने की परंपरा है। दीपावली पर्व एक ऐसा प्रकाश पर्व है जो थोड़े से प्रयास, विश्वास व श्रद्धा के साथ मां लक्ष्मी को आमंत्रित करता है हमें समृद्धिशाली बनाने के लिए। इस लक्ष्मी विनायक कलश में संकलित की गई है 21 प्रकार की विलक्षण सामग्रियों को मंत्र जाप अनुष्ठान प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा। इस कलश के निर्माण करने का उद्देश्य यही है कि आपको धन और बुद्धि दोनों की प्राप्ति हो और पूर्ण हो आपकी समस्त मनोकामनाएं, रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित अक्षय लक्ष्मी का भंडार।
शक की आदत से भयावह कुछ भी नहीं है। ये एक ऐसा जहर है जो मित्रता खत्म करता है और अच्छे रिश्तों को भी तोड़ देता है। देश विदेश से देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं Mohit Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर और आज का राशिफल यानी कि 19 अक्टूबर के इस विशेष एपिसोड में।
साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि आज के दिन हम कलकत्ता में उपलब्ध हैं कुंडली विश्लेषण के लिए, तो वहीं नवंबर का मासिक राशिफल अब इस चैनल पर उपलब्ध करा दिया गया है। मेष से लेकर के मीन राशि तक सभी राशियां आने वाले महीने को जान सकती हैं, समझ सकती हैं कि आने वाला महीना, दीपावली का महीना आपके लिए कैसा रहेगा। बात करें पंचांग की तो 19 अक्टूबर 2024 दिन शनिवार है और आज के विशेष उपाय में दो संकेत आपको बताने वाला हूं जो आपको बता सकते हैं कि पैसा आने वाला है, पैसे का आगमन घर में होने वाला है। तो इसके लिए अंत तक जरूर बने रहिएगा। बात करें पंचांग की तो संवत 2081 का कार्तिक कृष्ण पक्ष चल रहा है। द्वितीय तिथि रहेगी सुबह नौ बजकर के उनपचास मिनट तक, जिसके पश्चात तृतीय तिथि आरंभ होगी। भरणी नक्षत्र रहेगा सुबह दस बज के सैंतालीस मिनट तक, जिसके पश्चात कृतिका नक्षत्र आरंभ होगा और मेष राशि में चंद्रमा विराजमान रहेंगे दोपहर के चार बजकर के दस मिनट तक। इसके पश्चात वो वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो इसी बेसिस पे आज का आपका राशिफल आपको दिया जाने वाला है। राहुकाल का समय आज के दिन रहने वाला है सुबह के नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको सिर्फ एक बार प्राप्त होगा, जो है दोपहर में दो बजकर के बारह मिनट से पांच बज के बारह मिनट तक। बात करें यात्रा की तो दक्षिण दिशा जहां आपके लिए शुभ साबित होंगी, पूर्व दिशा में उतनी ही परेशानी आज के दिन होने वाली है, क्योंकि पूर्व दिशा में यात्रा करने से विघ्न का सामना करना पड़ेगा, नुकसान उठाना पड़ेगा। पर अगर पूर्व दिशा में यात्रा करना बहुत जरूरी है, टाल नहीं सकते, टाल दिया गया तो और ज्यादा नुकसान होगा। तो ऐसे में दिशाशूल दोष का परिहार करते हुए उड़द का उपयोग करके आप अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। फिर बात होती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आपको साथ मिल रहा है संख्यादाम योग का, अधम योग, वैशी योग, पामर योग, दरिद्र योग, शंख योग, नीच भंग राजयोग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का। जैसे कि आप जानते हैं कि दीपावली आने वाली है। अब दीपावली को लेकर के भी लोगों के मन में एक कंफ्यूजन पैदा कर दिया गया कि 31 को मनाए कि 1 को मनाए। धनतेरस तो सीधी है कि धनतेरस किस तारीख पे बनाई है वो सबको मालूम है, पर दीपावली पूजन को लेकर के सबसे बड़ी परेशानी उभर करके आ गई है। और इसके लिए मेरे पिताजी बहुत ही जल्द आपको एक एपिसोड देने वाले हैं जिसमें वो बताएंगे कि क्यों किस तारीख पर आपको दीपावली मनानी चाहिए है और किस दीपावली को मनाने से क्या परेशानियां उभर सकती हैं अगर गलत तारीख पे बना दी गई तो। इन सभी का ध्यान रखते हुए यहां पे आपको और एक चीज बताना चाहूंगा कि दीपावली आ रही है और लक्ष्मी जी का महापर्व कहलाता है। कहा जाता है कि पहला सुख निरोगी काया है तो वहीं दूसरा सुख घर में पैसा है, यानी कि माया है।
लेकिन लक्ष्मी को प्राप्त कैसे करें? इस प्रश्न के समाधान के रूप में हमने आपके लिए अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश और लक्ष्मी विनायक कलश का निर्माण किया और इसमें वो सभी सामग्रियां हैं जिनसे लक्ष्मी आकर्षित होती हैं, प्रसन्न होती हैं, स्थिर होती हैं और लक्ष्मी एक शक्ति है। इसको श्रद्धा से संवारा जा सकता है तो वहीं विश्वास से पाया भी जा सकता है। इस कलश में आपको मिलेगी एक सीढ़ी जिसमें स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको पूजा करनी है उस पर जानकारी दी जाएगी। जो भी सामग्री है उसका उपयोग आप कैसे करेंगे उन सभी की आपको यहाँ पर जानकारी दी जाएगी। अगर आप भी इस लक्ष्मी पूजन पर, यानी कि इस दीपावली पर जो लक्ष्मी पूजन आप करेंगे वहां पर लक्ष्मी कलश का उपयोग करके अपनी दीपावली को बेहतर बनाने का प्रयास कर रहे हैं तो शायद ये एक सही कदम होगा उठाने के लिए आपके लिए। याद रखिएगा कि लक्ष्मीवान बनना आपका भाग्य ही नहीं बल्कि आपका अधिकार भी है। अब बात करते हैं डेली राशिफल की, यानी कि आज का राशिफल, और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि से। तो आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं फर्स्ट हाउस में, पर ये यहां पर चार बजकर के दस मिनट तक विराजमान रहेंगे, जिसके पश्चात सेकंड हाउस में प्रवेश करने वाले हैं। शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स ओवरऑल सिचुएशन को यहाँ पे 100% पॉजिटिव बना रहे हैं, पर वहां से आप 80% सपोर्ट पर गिरने वाले हैं और चंद्रमा का गुरु के साथ में युति करना ये गजकेसरी योग को भी निर्माण करेगा। अब ऐसे समय में भाग्योदय कारक स्थितियां भी देखने को मिलेंगी। कई जगहों पर फाइनेंशियल गेन जो कहा जाता है, अनएक्सपेक्टेड गेन जो कहा जाता है, वो यहां पर मिलने वाला है। कोई बड़ी डील यहां पर आपकी साइन हो सकती है। नौकरी पेशा इंसान खास तौर पर ऐसे समय में बहुत ज्यादा अपने आप को पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में आगे बढ़ाइएगा, क्योंकि ये समय आपके हाथों में सोने की खदान पकड़ा सकता है, सोने की खदान की चाबी पकड़ा सकता है। सोसाइटी में मान सम्मान प्राप्त होना, अपने सीनियर्स का यहाँ पे पूरा सपोर्ट मिलना, कोई भी क्लाइंट के पास में जाएं तो इस समय में मायूस होकर के वापस लौटने की बात नहीं होगी। रोगों से भी राहत मिलेगी। तो ऐसे समय में यंगस्टर्स हैं तो आपको भी उन्नति के राह पर आगे बढ़ने का मौका यहां मिलने वाला है। बड़ी आसानी से, जिसे हम कहते हैं कि इजीली गेन्ड सक्सेस जो है वो यहां पर मिल सकती है। थोड़ा सा अपने आंख और कान को खुला रखिएगा। ये समय में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 6। फिर बात करते हैं वृषभ राशि की और ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है जो कि चार बजकर दस मिनट पे फर्स्ट हाउस में आने वाले हैं, पर जन्म तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स, जहां सिचुएशन को पूरे दिन 16 घंटे और 10 मिनट आपके लिए लगभग 25% सपोर्ट का बना रहे थे, वहीं से जंप करके आप 80% पॉजिटिविटी में प्रवेश करने वाले हैं। इस बात का जरूर ध्यान देना है कि जो 16 घंटे दिन के मिल रहे हैं, 9 बजे अगर आप उठ करके अपने ऑफिस पहुंचते हैं तो वहां से लेके चार बज के दस मिनट तक दोपहर के इन समय में थोड़ा आपको ध्यान रखना होगा। ईर्ष्या भाव से अपने आप को बचाना होगा, गलत बातों को करने से रोकना होगा। ईगो की जहां पर बात आती है वहां पे ईगो को सैक्रिफाइस करना होगा।
ऐसे समय में खर्चों पर थोड़ा ज़्यादा नियंत्रण रखिएगा। अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस जो हैं ऑफिस के अंदर वो सामने आ सकते हैं। कोई आपकी कही हुई बात जो है उसको पूरी तरीके से स्वीकार करके लास्ट मोमेंट पे इनकार किया जा सकता है। इसके लिए अपने आप को संभालना होगा और ख़ास तौर पे ऐसे समय में कोई भी गलत बात या तो फिर गलत निर्णय लेने से भी बचना होगा। पर इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि जैसे ही चंद्रमा आपके लिए फर्स्ट हाउस में प्रवेश करेंगे, ये एक कॉन्फिडेंस बूस्ट देने वाला है। या खास तौर पे ये कहा जाए कि इंसान जब हर जगह से हार जाता है तो अपने आप आगे बढ़ने के लिए, खुद अपने आप को प्रयास करने के लिए यहाँ पे मजबूर कर देता है। वही चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि अब आउट ऑफ नेसेसिटी आप अपना काम बेहतर करने के लिए अपने आप आगे बढ़ेंगे, अपने आप लोगों से संपर्क साधने का प्रयास करेंगे जिससे फायदा मिल जाएगा। चाहे गृहिणी है, आपके लिए भी दिन शुभ बन जाएगा। पर सुबह के समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा कि लाइफ पार्टनर के साथ में छोटी-मोटी बातों को लेकर के बहुत ज़्यादा घमासान युद्ध जो कहा जाता है वो उभर करके आ सकता है। वहां पे आपको शांति बनाए रखनी होगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की और आपके लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 32 डॉट से 100% पॉजिटिविटी है। पर ये 100% पॉजिटिविटी जहां पर आपको बहुत गेन देने वाली है, बहुत अच्छे से पैसा कमाने के योग बना रही है, पर वहीं पे इस बात का भी ध्यान देना होगा कि इस समय में कहीं ना कहीं से कोई लीगल मैटर है उसमें फंस सकते हैं। चाहे झूठा दोष लगा करके अटका दिया जाए या फिर धमकी दे करके आपको रोक दिया जाए, वो इस समय में देखने को मिल सकता है। ऐसे समय में फर्स्ट हाफ जो है दिन का वो तो पॉजिटिव बना रहेगा, जहां पे कॉन्फिडेंस भी है, लोगों से बात भी बहुत अच्छी हो रही है, पर इस बात का मा-, ध्यान रखिएगा कि पीछे ही पीछे, जिसको कहते हैं कि पीठ पर खंजर घोंप देते हैं, वैसे लोगों से सामना हो सकता है, क्योंकि जैसे ही ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा आएंगे, गुरु के साथ में वहां पे विराजमान होंगे और वहां पर लेकर के कुछ परेशानियां उभर करके आ सकती हैं। खासतौर पे जो अभी मैंने आपको बताया कि विश्वास का टूटना हो या फिर किसी तरीके से गलत आरोप लगाने की बात हो, लिक्विडिटी को लेकर के खास तौर पे फाइनेंशियल लिक्विडिटी को लेकर के यहाँ पे परेशानियां उभर करके आ सकती हैं। ऐसे समय में घर परिवार के साथ में भी चर्चाएं अगर कोई चल रही हैं खर्चों को लेकर के, तो वहां पर शांति बनाए रखना ज्यादा बेहतर रहेगा, मौन रहना बेहतर रहेगा। ऐसे समय में हाँ और ना का जवाब नहीं देना है। ऐसे समय में यंगस्टर्स हैं तो आपको भी कहूंगा फर्स्ट हाफ के अंदर कोई एग्जाम शेड्यूल्ड है तो अवश्य उसको देख करके अपने आप को माइंडसेट को फ्री कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादा अच्छा परिणाम वहां पर देखने को मिल सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। फिर बात करते हैं कर्क राशि की और आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा विराजमान है। विपत तारा का साथ अवश्य रहेगा, पर अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स ओवरऑल सिचुएशन को 75% यहां पर आपके लिए पॉजिटिव बना रहे हैं और ये पॉजिटिविटी 75 से 85 तक जंप कर सकती है जब 11th house में चंद्रमा प्रवेश करेंगे। तो ये जो समय है, इस समय में बस धैर्य रखना है, अपने काम को सुचारू रूप से चालू रखना है, इतनी सी बात कहूंगा, क्योंकि इतने से आपका फायदा शानदार आपको देखने को मिल सकता है। अट्रैक्शन कहा जाए, लोगों का साथ समर्थन कहा जाए, अपने ऑफिस स्टाफ का या ये कहा जाए कलीग्स का खास तौर पे सपोर्ट सबसे ज्यादा देखने को मिल सकता है।
यहाँ पे ये कहा जाता है कि जो लोग आपके आसपास में हैं वो दिल से आपको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करते नजर आएंगे। सीनियर्स का पूरी तरीके से साथ समर्थन मिल जाएगा। कोई भी नया काम है तो वो भी इस समय में अब स्टेबिलिटी पर आ जाएगा। यहाँ पर हेल्थ वाइज भी बेटर रिकवरी देखने को मिलेगी और दाम्पत्य जीवन कहा जाए या पारिवारिक जीवन, दोनों ही जगहों पर बैलेंस अब बनने वाला शुरू होगा। यहाँ पर यंगस्टर्स जो हैं खास तौर पर अगर कोई स्पेशल दिन मना रहे हैं, चाहे वो एनिवर्सरी है या फिर ये कहा जाए बर्थडे है, कोई अचीवमेंट का दिन है, तो ये दिन पर कोई ना कोई तरीके से उपहार अवश्य आपको मिलने वाला है। यहाँ पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं सिंह राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं नाइन्थ हाउस में, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पर 75% सपोर्ट की थी, पर यही सपोर्ट आगे बढ़ करके 100% पॉजिटिविटी पे ले जाने वाला है जब चंद्रमा टेंथ हाउस में प्रवेश करेंगे चार बजकर के दस मिनट पर दोपहर के। इस बात का ध्यान दीजिएगा कि जो मेजॉरिटी आपका दिन है, ये थकान, कमजोरी, रुकावट, इन सब चीज़ों को सामना करते हुए निकलना है। कैसे भी करके गाड़ी को धक्का मारना है, इस बात का ध्यान देना होगा। और ये धक्का कब तक मारना है? दोपहर तक। ऐसे समय में थोड़ा अपने डिसीजंस पर ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना है। कोई भी डिसीजन जो ले रहे हैं, खासतौर पे फाइनेंशियल है या तो फिर फैमिली से रिलेटेड है, तो इस डिसीजन को बहुत सोच समझ करके लीजिएगा। और यहीं पे जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं, आपको भी थोड़ा सा संभल करके चलने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं से इस समय में सीनियर्स जो हैं वो आपके ऊपर शक करना शुरू कर दें या फिर आपके बनते हुए काम है उसको अचानक से एक बार स्टॉप कर दें और उसके बाद में रिव्यू करना शुरू करें, उस स्थिति से सामने जाना पड़ सकता है। पर जैसे ही टेंथ हाउस में चंद्रमा आएंगे, उसी के साथ में आप देखेंगे जो काम रोके जा रहे थे वो अचानक से अब फिर से सीनियर्स के साथ में, या ये कहा जाए उनके सपोर्ट के कारण आगे बढ़ना शुरू कर सकते हैं, या फिर उनकी गाइडेंस के अंदर आप आगे बढ़ पाएंगे। ऐसे समय में एक बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, जो मॉर्निंग फेज़ है, मॉर्निंग फेज़ के अंदर कहीं ना कहीं पे अपने छोटे भाई से या ये कहा जाए अपनी संतान से मतभेद बन सकते हैं, उभर सकते हैं, उनकी किसी आदत को लेकर के परेशानी सामने आ सकती है। इतनी सी बात को ध्यान में रखते हुए महिलाएं हैं तो महिला भी इस समय में ध्यान दीजिएगा, खासतौर पे सुबह का समय जो है कि लक को आजमाने का प्रयास मत कीजिएगा। किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा पुश करते हैं वो पुश करने का प्रयास मत कीजिएगा, ये आप पर भारी पड़ सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं कन्या राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं एट्थ हाउस में। यहीं पर नाइन्थ हाउस में वो प्रवेश करेंगे दोपहर को चार बजकर के दस मिनट पर। वहां तक मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में thirty three dots sixty five percent support देने वाले हैं। अब यहां पर मैं एक चीज कहूंगा, चाहे घर के बड़े बुजुर्ग हैं या यंगस्टर्स हैं, सांस से संबंधित परेशानी हो, घर की साफ सफाई करते हुए चोटिल हो जाना हो, कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं तो दुर्घटनाग्रस्त होने की संभावनाएं ये इस समय में आ सकती हैं। इनको टाला जा सकता है थोड़ी सावधानी रखते हुए, पर इन चीज़ों के होने की संभावनाएं अवश्य हैं।
अब ऐसे समय में एक बात का ध्यान दीजिएगा, फ्रस्ट्रेटेड आप ज़्यादा रहेंगे, चीज़ों को लेकर के बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर नकारात्मक विचार आप में हावी रहेंगे। ऐसे समय में तुनक मिजाजी जो है वो एक बड़ी परेशानी बनकर के सामने आ सकती है और कहीं ना कहीं आसपास के लोग इस समय में आप पर उंगली ज़्यादा उठाने वाले हैं। कोशिश यही करनी होगी कि यहाँ पर किसी भी तरीके से अपने फ्रस्ट्रेशन को, अपने इरिटेशन को कंट्रोल में रखना है, लोगों तक इस बात को नहीं पहुंचने देना है। कोई भी काम करते हैं तो उसको बड़ी ही डेलिकेटली यहाँ पर आपको करने की ज़रूरत पड़ेगी, फिर वो चाहे घर के बड़े बुजुर्ग हों या इवन अगर हम बात करते हैं यहाँ पर बिजनेस पर्सन्स की और नौकरी पेशा लोगों की। अपने फ्रस्ट्रेशन को थोड़ा इस समय में कंट्रोल में रखिएगा, वरना सीनियर्स का यहाँ पर कहर जो है वो आप पर बरस सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। फिर बात करते हैं तुला राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा सेवेंथ हाउस में है, जन्म तारा का साथ अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं, 75% पॉजिटिविटी से चार बजकर के दस मिनट पर दोपहर पे आप गिरने वाले हैं 20% सपोर्ट पर। अब यहां पर परेशानी यह है कि जो फर्स्ट हाफ है वहां पे बहुत पॉजिटिव माइंडसेट था, बहुत कॉन्फिडेंस था, पर यह कहा जाए कि खोखला कॉन्फिडेंस बढ़ना शुरू कर रहा था, ओवर कॉन्फिडेंट होना शुरू कर रहे थे, अपनी जो अचीवमेंट्स है उसको अपने सिर पे चढ़ा लिया था। ये परेशानी आ सकती है। ऐसे समय में जो फर्स्ट हाफ है, फर्स्ट हाफ में फिर भी काम निकल जाएंगे, किसी ना किसी तरीके से लोग आपको झेलते हुए, इस बात का ध्यान रखिएगा, झेलते हुए आपका काम कर लेंगे। आपको कई ऐसे लोगों का सामना भी करना पड़ेगा जो लीच होते हैं, चिपक जाते हैं और उसके बाद में अंदरूनी तौर पे आपको खोखला कर देते हैं। ऐसे लोगों से इस समय में सामना हो सकता है। चाहे व्यापारी है, नौकरी पेशा इंसान है, गृहिणी है, इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा कि फर्स्ट हाफ जो है वहां पर बहुत अच्छे माइंडसेट के साथ में, क्लियर माइंडसेट के साथ में आपको आगे बढ़ना है। थोड़ी चालाकी चतुराई रखनी है। सेवेंथ हाउस का चंद्रमा पॉजिटिव जरूर है, पर वहां पर एट्थ हाउस में जैसे ही चंद्रमा प्रवेश करेगा तो उस सभी का इफेक्ट आपको लेते हुए नेगेटिव फेज में लेकर के जा सकता है। तो इस बात का ध्यान अवश्य देना होगा। खासतौर पर ऐसे समय में रिस्क उठाने से परहेज कीजिएगा। कोई भी बड़ा डिसीजन प्रॉपर्टी से संबंधित है तो उसको इस समय में टाल देना ज्यादा बेहतर रहेगा। जब तक कर्क राशि में चंद्रमा आपके लिए ट्वेंटी फोर्थ को मॉर्निंग में नहीं आता है, वहां तक चीजों को सिर्फ ड्रैग ऑन करना, किसी भी तरीके से आगे बढ़ाते रहना, अंडर द रडार रहना, यह आपके लिए जरूरी बन सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो आपके लिए सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा है जो कि सेवेंथ हाउस में प्रवेश करेंगे चार बजकर के दस मिनट पर दोपहर के। शेम तारा का साथ भी है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स भी हैं। सिचुएशन 100% पॉजिटिव है। जो सोच सकते हो, जो मैनिफेस्ट कर सकते हो, उसको यहां पर हकीकत में लाने की काबिलियत आप में है।
जहां पर हाथ डालोगे फायदा निकाल सकते हो। किसी से अगर मतभेद था या ये भी कहा जाए कि इस समय में कोई इंसान आपसे झगड़ा कर ले तो वो अपने आप ही स्वयं आकर के माफी भी मांग लेगा कि शायद मैं ही गलत था। ऐसे समय में चाहे कंपटीशन है, कंपटीशन भी बहुत ज्यादा दबा हुआ रहने वाला है, यहां पे प्रेशर आप बनाने की स्थिति में है। फिर इन्हीं कारणों से शानदार तरीके से गेन देखा जाए, परिवार के अंदर डोमिनेशन देखा जाए, खासतौर पे अगर आप फैमिली हेड हैं तो वहां पर आपकी कही बात जो है वो पत्थर की लकीर बनेगी। यहीं पे हेल्थ वाइज भी रिकवरी देखने को मिलेगी, लक का साथ भी मिल जाएगा, ओवरऑल फैमिली लाइफ जो है वहां पर सुधार देखने को मिलेगा। जो इतने समय से नेगेटिव फेज से आप गुजर रहे थे, फाइनेंशियली भी जो परेशानियां देख रहे थे, उससे अब यहां पर जाकर के रिकवरी संभव हो पाएगी, जिसके कारण चाहे सोसाइटी की बात कही जाए, फैमिली की बात कही जाए, अपने ऑफिस की बात कही जाए, वहां पर आपकी कही बातों को तूल ज्यादा दिया जाएगा। यही समय है अगर कोई यात्रा करना चाहते हैं, खासतौर पे कमाई के पर्पज से, तो भी आपके लिए शानदार ये अपॉर्चुनिटीज लेके आ सकती हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। फिर बात करते हैं धनु राशि की, तो फिफ्थ हाउस से चंद्रमा सिक्स्थ हाउस में प्रवेश करेंगे दोपहर में। साधक तारा का साथ अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो 67% सपोर्टिव कहेंगे, जो 100% पॉजिटिव बाद में बनेगी। पर ऐसे समय में कुछ बातों का ध्यान रखना है जो नेगेटिव फेज है वहां पर, क्योंकि फिफ्थ हाउस का चंद्रमा सबसे पहले चंद्रमा मन का कारक कहा जाता है, जिसके कारण ऐसे समय में मलीच कहीं ना कहीं से, जिसे हम कहते हैं थॉट्स जो हैं, खराब सपने जो हैं, या ये कहा जाए मानसिकता जो है, उस पर प्रभाव पड़ सकता है और बिना बात की चिंताएं जो हैं वो आपकी फैमिली लाइफ, आपकी वर्क लाइफ को भी डिस्टर्ब कर सकती हैं। ऐसे समय में खास तौर पे गर्भवती महिलाएं हैं, आपको एक सीधी सी बात कहूंगा कि कुछ ज्यादा ही नेगेटिव सोच जो है, या ये कहा जाए कि बहुत ही ज्यादा इस समय में नेगेटिव कुछ आप दिमाग में बिठा रखे हैं, उससे बच करके चलिएगा। ऐसे समय में अगर हो सके भगवत गीता पढ़ सकते हैं या फिर किसी तरीके से मंत्र उच्चारण कर सकते हैं तो बेहतर रहेगा। यहाँ पर यंगस्टर्स जो हैं, आपको भी थोड़ा इस समय में ध्यान रखना है कि रिलेशनशिप के अंदर खास तौर पे कुछ ज़्यादा ही मांग जो आपकी बढ़ रही है या आपकी डिमांड्स जो बढ़ रही है वो परेशानी का कारण बन सकता है, रिश्ते के टूटने का कारण भी बन सकता है। अब इन्हीं के साथ में जब आप सिक्स्थ हाउस में प्रवेश करेंगे तब जाकर के मैं कहूंगा कि किसी तरीके से, जिसे हम सडन चेंज कहते हैं, बिहेवियर में कहा जाए, लोगों के बर्ताव में कहा जाए, वो देखने को मिल सकता है, जिसके कारण लक का फैक्टर आपका बढ़ जाएगा और जो काम आप कर रहे हैं उस काम में अब आगे बढ़ने के अपने आप आसार आपके लिए बनना शुरू कर देंगे। जिसे हम कहते हैं आउट ऑफ द ब्लू चीज़ें मेरे लिए चलना शुरू कर दी है, अपने आप बनना शुरू कर दी है, वही चीज़ इस समय में होगी कि आपके मूड को देखते हुए घर परिवार वाले हैं, आपके ऑफिस वाले हैं, आपको चीयर अप करने का प्रयास करें, जिसके कारण अपने आप चीज़ें वापस बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। शुभ रंग रहेगा यहाँ पे आपके लिए खाकी ब्राउन कलर और शुभ अंक रहेगा नंबर 9। फिर बात करते हैं मकर राशि की, तो मकर राशि के लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है जो फिफ्थ हाउस में ट्रांजिट करेंगे, पर बुध तारा का साथ यहां पर देखने को मिल रहा है और अष्टक वर्ग में बेयर मिनिमम 20 डॉट्स हैं। ये सिचुएशन ओवरऑल जो आपके लिए बन रही है ये 20% सपोर्ट की, या ये कहा जाए कि 18% सपोर्ट की है। अब ऐसे में जब मैं ये बोलता हूं तो लोग अक्सर एक ही चीज कहते हैं कि आप हमेशा हमारी राशि के लिए खराब कहते हैं। एक बात मान करके चलिएगा, मैं नहीं कहता हूं, जो आपकी कुंडली है, जो आपके ग्रह कहते हैं, वो मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। इसके लिए अपने आप सोचिए कि आपका क्या दिन कैसा जाता है, इस बात का अवश्य ध्यान दीजिएगा। अब ऐसे समय में एक बात का ध्यान रखना है कि फोर्थ हाउस के चंद्रमा को वध तारा का साथ मिल रहा है, जिस कारण से माताजी के साथ में मतभेद होना तो दूसरी बात है, पर उनकी हेल्थ को लेकर के इस समय में चिंताएं बढ़ सकती हैं। यहीं पे इस बात का भी ध्यान देना है कि कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ में भी इस समय में परेशानियां हो सकती हैं। खासतौर पे नौकरी पेशा इंसान है, आप इस समय में बहुत ही फूंक फूंक के कदम आगे रखिएगा। ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार बना लेना, किसी ना किसी तरीके से आपको पीछे पुश करने का प्रयास करना, ये यहां पर ज्यादा बड़ी परेशानी उभर करके आ सकती है। यहीं पे मानसिक तौर पे गलत विचार, गलत धारणाएं आपके ऊपर बहुत ज्यादा हावी रहने वाली हैं। यंगस्टर्स हैं तो आप भी खास तौर पे ऐसे समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा। रिलेशनशिप में हैं तो यहां पर अपना अधिकार जमाना, डोमिनेट करना, बहुत ज्यादा पॉजेसिव बनना, इन चीजों से आपको बच करके चलना है। कहीं ना कहीं ये रिश्ते में तीसरे इंसान की एंट्री के लिए रास्ता खोल सकती हैं। घर के बड़े बुजुर्ग हैं, आप खासतौर पे ऐसे समय में पेट की गड़बड़ी हो या रिसेंटली अभी जोड़ों का किसी तरीके से परेशानी चल रही हो तो उसके लिए इस समय में मेडिकेशन अवश्य लीजिएगा। शुभ रंग रहेगा यहाँ पे आपके लिए डार्क ब्राउन कलर और शुभ अंक रहेगा नंबर 8। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं थर्ड हाउस में, जो फोर्थ हाउस में प्रवेश करने वाले हैं। वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 35 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर देखी जाए तो कहा जा सकता है कि 80% तक आपके लिए पॉजिटिव थी, पर ये 80% पॉजिटिविटी अब गिरने वाली है। और कहां पर गिरेगी? 33% सपोर्ट पर। इस समय में जहां बहुत ज्यादा एक्सपेंसेस कर रहे हो, उस एक्सपेंसेस को काटने का प्रयास कीजिए। कहीं किसी के साथ में बहुत हंसी मजाक कर रहे हैं, इस हंसी मजाक को कंट्रोल करने का प्रयास कीजिए। कॉन्फिडेंस जो है ओवर कॉन्फिडेंस बन सकता है, आपका मजाक जो है वो भद्दा बन सकता है। ऐसे समय में पर्सनल अटैक बन सकता है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। जहां पर थर्ड हाउस का चंद्रमा आपको फाइनेंशियली बहुत ज्यादा प्रॉफिट दे सकता है, आपके लिए छोटे भाई बहनों का सपोर्ट प्रदान करवा सकता है, तो वहीं पे घर परिवार के दूसरे सदस्यों के साथ में आपका व्यवहार गलत भी बन सकता है। ऐसे समय में लक फैक्टर जहां पर आपको सपोर्ट करने वाला है, इस कारण से ये कहूंगा कि 4 बजे से पहले पहले में अगर कोई इन्वेस्टमेंट करके इनकैश कर सकते हैं, कैश आउट कर सकते हैं, तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ज्यादा इस चीज को टालने का प्रयास मत कीजिएगा। कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन खासतौर पे हाथों में है तो उसको इस समय में लिंगर ऑन मत कीजिएगा।
जल्दी से जल्दी उस पर डिसीजन लेना है, उसको इनकैश करना है, इस बारे में ध्यान जरूर देना होगा। फिर यहां पर ग्रीन कलर का उपयोग करना आपके लिए शुभ साबित होगा, तो शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। फिर बात करते हैं मीन राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं सेकेंड हाउस में। साधक तारा का साथ है अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट से। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो यहां पर आपके लिए 80% सपोर्टिव थी, 100% पॉजिटिविटी में कन्वर्ट होने वाली है। अब ऐसे समय में कोई भी नए कार्य को करने के अंदर इंटरेस्ट और ज्यादा बढ़ सकता है। किसी भी तरीके से कंफ्यूजन जो है उसको काटने का प्रयास हो सकता है। आसपास के लोग जो हैं उनमें से एक्सपर्ट्स को हैंड पिक करके उनकी ओपिनियन जानना, ये यहां पर संभव हो पाएगा। खासतौर पर ऐसे समय में खर्चों पर थोड़ा कंट्रोल करना है। और ये कहा जाता है कि फालतू के खर्च जिसे हम कह सकते हैं, या ये कहा जाता है कि अनएक्सपेक्टेड खर्चे जो सामने आ जाते हैं, वो कैश को देखते हुए यहां पर मैनेज करना होगा। इन खर्चों को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, पर कुछ समय के लिए डीले जरूर कर सकते हैं। किसी तरीके से जो कहा जाता है कि जुगाड़ करके अपना काम निकाल लेना, उसका यहां पर प्रयास फिर भी करना होगा। अब ऐसे समय में गलत कार्य है, गलत इंसान है, उनसे अपने आप को दूर रखने का पूरी तरीके से प्रयास करना है। प्रयास करने के बावजूद भी ऐसे लोग आप तक अपना रास्ता जरूर बनाएंगे, पर उनकी बातों को अपने सिर तक चढ़ने देना ये आप पर निर्भर करता है। इस बारे में आपको ध्यान जरूर देना होगा, क्योंकि सेकेंड हाफ आपकी फैमिली लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ में भी चेंजेस लेकर के आएगा पॉजिटिवली, जहां पर कोई ना कोई बात को लेकर के बहुत फ्रिक्शन देखने को मिल रहा था, किसी तरीके से कलेश देखने को मिल रहा था घर में, उसमें अब जाकर के आप फाइनली एक मैच्योर डिसीजन लेने में आगे बढ़ पाएंगे। शुभ रंग रहेगा यहाँ पे आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब हम बात कर रहे हैं विशेष उपाय की कि ऐसे संकेत जो बता देते हैं कि पैसा ही पैसा आने वाला है। हिंदू धर्म में शकुन और अपशकुन, इनकी मान्यता बहुत पुरानी है। कभी कुछ हो जाता है, कोई शुभ कार्य में अगर कुछ हो जाए तो उसको भी जोड़ करके देखा जाता है कि क्या ये अच्छी चीज है या बुरी चीज है। और ऐसे संकेत के माध्यम से शकुन अपशकुन के बारे में हम जान करके पता लगा सकते हैं। ये संकेत जो है ये भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में हमें पहले से ही आगाह कर देते हैं, सूचित कर देते हैं। अब इन संकेतों का माध्यम सपने भी हो सकते हैं या कुछ और भी। कुछ संकेत ऐसे भी होते हैं जो हमें धन लाभ होने के बारे में पहले से ही बता देते हैं। आवश्यकता बस इतनी ही है कि इन संकेतों को हम समझ सकें, हम याद रख सकें। आज ऐसे ही कुछ संकेतों के बारे में आपको बता रहा हूं जो लक्ष्मी आगमन के बारे में, यानी कि पैसा आने के बारे में, सुख संपन्नता, पॉजिटिविटी घर में आने पर आपको सूचित करती है। ये संकेत क्या है, एक एक करके बता रहा हूं, बड़े ही ध्यान से सुनिएगा।
सबसे पहले अगर किसी की हथेलियों में लगातार खुजली हो तो समझ लेना कि पैसा आने वाला है। दूसरा, किसी से लेन देन करते समय पैसा हाथ से छूट जाए तो समझ लेना कि धन लाभ वहां से आपको प्राप्त होने वाला है। ये दो चीजें सबसे आमतौर पे हम सब देखते हैं। फिर धन से संबंधित किसी भी काम पर जाते समय पीले कपड़े में कोई सुंदर स्त्री अगर आपको दिख जाती है तो भी मान करके चलिएगा कि धन प्राप्ति वहां पर होने वाली है, उस यात्रा से आपको धन प्राप्ति होगी। चौथा, गुरुवार को अगर कुंवारी लड़की पीले कपड़े में अगर दिख जाए तो उसे भी धन लाभ का संकेत मानते हैं, चाहे वो पुत्री हो या अर्धांगिनी हो, माताजी हो या रास्ते में चलती हुई कोई भी कन्या हो। आप मान करके चलिएगा अगर पीला वस्त्र पहना हुआ है और आपके सामने से जा रही है तो वो सीधे तौर पे लक्ष्मी माता का सूचक है। कहीं जाते समय नेवले द्वारा रास्ता काटना या नेवले का दिखाई देना यह धन लाभ का संकेत देता है। और एक चीज बताता हूं, सबसे कॉमन चीज हमने आज तक देखी है, जब भी ड्राइव पर जाते हैं, किसी शहर से किसी शहर जा रहे होते हैं कंसल्टेंसी के लिए, तो हमेशा ये होता है। अगर आप भी अपने रास्ते में कभी भी नेवले को अपना रास्ता काटते हुए देखते हैं तो पहले तो गाड़ी धीरे कर लीजिएगा, उसको कुचलिएगा मत। और दूसरा, खुश हो जाइएगा देख करके कि ये जो समय आने वाला है, जो यात्रा है, ये शानदार फल आपको देने वाली है। छठा, शुक्रवार को केसरिया रंग की गाय देखना तो समझना होगा कि ये अचानक, या ये कहा जाता है अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट देने वाला, अनएक्सपेक्टेड गेन देने वाला योग बना देता है। जो भी व्यक्ति सपने में मोती हो, मूंगा हो, हार हो, मुकुट हो, ये देखता है, उसके घर में लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करने वाली होती है। सपने में जिसके दाहिने हाथ में सफेद रंग का सांप काट ले, उसे भी धन प्राप्ति के योग बनते हैं। और यदि कोई सपने में किसी को चेक लिख करके दे दे, यानी कि आप अगर सोच रहे हैं कि कोई बहुत बड़ी डील कर रहा हूं सपने के अंदर और चेक काट करके मैंने सामने वाले को दे दिया है, तो उसे विरासत में धन मिलने की संभावनाएं बनती हैं। और दसवां, जो व्यक्ति सपने में पका हुआ संतरा या गेहूं देखता है, उसे जल्दी ही अतुल धन संपत्ति प्राप्त होने के योग बनते हैं। ये पौराणिक मान्यताओं पर संकेत हमें मिलते हैं। अब इनको मानना और ना मानना ये आप पर है, पर इन संकेतों को अनेकों लोगों ने देख करके इसका फायदा उठाया है। बात यह होती है, संकेत देख करके उसके बाद में हाथ पे हाथ धरे बैठ जाएं तो कुछ नहीं हो सकता। जो कर्मशील इंसान है वो अगर ऐसे सपने देखे तो अवश्य ही उसको लाभ मिलता है। पर बात यह भी आती है कि जो कर्महीन हो, काम ही ना करता हो, किसी भी तरीके से मेहनत करना ही ना चाहता हो, लक्ष्मी उसके द्वार पे आकर के खटखटा करके वापस लौट सकती है, पर वहां पर वास नहीं कर सकती। इसका हमेशा ध्यान रखिएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।